Hello students, आज की क्लास में आपका स्वागत है आज हम fashion और style के बारे में बात करेंगे क्या होता है fashion, क्या होती है उसकी style किस-किस principle से दान्द को इसमें count किया गया है इसके अंदर किन-किन का define किया गया है उनके बारे में हम discuss करेंगे तो सबसे पहले जो fashion और style दे रखा है वो आपके product की जो policies होती है product policy होती है उसका बहुत important part है क्योंकि product policy जब भी आप decide बनाते हो तो आपके उस जिस product के regarding आप क्या कर रहे हो product की policies बना रहे हो सबसे पहले आपको क्या बात मदे नज़र रखनी है कि आपकी product की fashion और उसका style कैसा है क्या आपका product fashion के हिसाब से चल रहा है क्या आपके product का style कैसा है इस पर depend करती है आपके product policies clear है यहाँ तक अब हम बात करते हैं कि स्टेनन के according fashion वह शेली है जिसे एक उच्चित रूप से लंबी सम्यावधी में कई क्रम बद्व्यक्ति समोद्वारा लोग प्रियता के साथ स्विकार और क्रह किया जाता है यानि fashion वह style है जिसको बहुत long term के लिए long term के लिए क्या करते हैं लोग उसको accept करते और लोग उसको क्या करते हैं buy करते हैं just example पर बात करते हैं हम एक example की बात पर जो trending होगा जो fashionable होगा क्या वो product हम नहीं खरी देंगे खरी देंगे बट अव्यस हम खरी देंगे क्यूंकि हम आज के जिस जमाने में रहे रहे हैं वहां पर fashion और style को उतना ही महत्व दिया जाता है जितना की एक product policy के बाकी factors को आप labeling को जितना importance देते हो उतना ही आपके fashion और style का भी importance है जब तक आप किसी product में innovation के नाम पर अगर आप fashion और style में variation नहीं लाती है तब तक आपकी जो product है उसमें innovation या किसी भी तरह का variation एक customer की नजर से नहीं माना जाएगा एक बात बताओ customer उस product को सबसे पहले देखेगा या use करेगा सबसे पहले वो क्या करता है उसको देखता है ठीक है देखने पे अगर उसको वो product fashionable लगा या उसकी style attractive लगी तो क्या वो customer उस product को खरीदेगा यह सबकॉस वो उस product को खरीदेगा पर अगर हम बात करें कि हम fashion style को हटा दे और उसकी जगह पर variation उसकी quality में लाए यानि मैं यह नहीं कहना चाहती हूं कि variation quality में नहीं लाना चाहिए पर variation लाने के साथ चाहत आप fashion और style को भी continue करें इस तरह से आप fashion और style को अपने product में किस तरह use करते हैं उसका utilization कैसे होता है वो आपको दे रखा है हमेशा यह देखा जाता है कि जब एक सामाजिक वर्ग समूव द्वारा किसी शेली के उत्पात को अपनाया जाता है तो अन्य वर्ग भी उसका अनुसरन करते हैं एक बात आपको बता है जब भी हम किसी product को पहले बताओ पहले हमारे घर पर TV पहले 90 की बात कर दियो 70 की बात कर दियों मोबैल फोन नहीं था इंटरनेट नहीं था तब लोग वही product खरीतते थे जो उनको available है पर आज के इस modern जबाने में हमारे पास बहुत सारे alternatives खड़े हो जाते हैं ठीक है वहाँ पर उस condition में हम उस प्रड़क को यूज जाधा करते हैं mainly लोगों का यह intention होता है हम कह सकते हैं कि वह purposefully जो प्रड़क्ट हम कह सकते हैं जो प्रड़क्स celebrity richest person या फिर आप कह सकते हो politicians या फिर आप कह सकते हो इन तरह के लोगों यह पर्टिकुलर section है particular category category नहीं कह सकते एक group है अगर इस group के द्वारा कोई भी product यूज किया जाता है तो हम चाहते हैं हमारी इच्छा होती है हमारी यह desire होती है कि हम भी उस product को यूज करें just example दे रही हूं देखिए विराट को लिए स्पोर्ट परसन ठीक है यह जो भी प्रड़क्स खरीता है वह यह प्रड़क्स की वनेट और उसकी ब्रैंड का नाम है वनेट तो इस तरह से विराट कोली ने जिस भी ब्रैंड का advertisement किया है हम उस product को खरीदना चाहेंगे clear यहां पर यानि कि जो बड़े-बड़े सामाजिक या धनी वर्ग के जो लोग वस्तुए और सेवाए खरीते हैं जिनका उप्योग करते हैं प्राय हम भी उनका अनुसरन करने की चेस्टा रखते हैं clear यहां तक बात आपको समझ आई अब हम आगे बात करते हैं कि इस प्रोसेस में तीन सिद्दान्द है चीक हैं तीन सिद्दान्द है सबसे पहले बात करते हैं हम trickle down सिद्दान्द की यह क्या कहता है उस पर बात करते हैं यह कहता है कि सिद्दान्द में ऐसे लोगों के समख्ष जो उच आईवर्ग के प्रतिनिदी या सामाजिक नेता है नवीन शेली को प्रस्तूत किया जाता है यदि ये प्रतिनिदी उस शेली को स्विकार कर लेते हैं तो शिग्रही उस शेली के उत्पात के वित्रन माध्यमों द्वारा व्यापक रूप से फेलाया जा सकता है अभी हमने बात क्या की हमने बात की कि जो सामाजिक वर्ग से या आर्थिक वर्ग से जो धनी लोग है वो अगर किसी स्टाइल को पसंद करते है किसी style को उनके सामने अगर present किया गया है और अगर वो उस style उस fashion उस शेली को स्विकार कर लेते हैं उसको accept कर लेते हैं तो बहुत fast बहुत शिग्र ही क्या कर लेते हैं उस जिस style को उन लोग ने accept किया है उसको market में spread कर देते हैं मार्केट में flow कर देते हैं जिससे क्या होगा मार्केट में उसी उत्पात को निमनवर्ग और मध्यवर्ग अपनाने लगेंगे और वो style ज्यादा फेमस होती चली जाएगी क्लियर है यहाँ पर देखिए इसका आम कंटेन यहाँ पर नोट डाउन कर देते हैं चले रुके जारेक यही लिखते हैं ऐसे लोग लोग के समक्ष जो उच्छ वर्ग उच्छ आय वर्ग उच्छ आय वर्ग के प्रतिनिदी या सामाजिक नेता है नवीन शेली को यह हम क्या बढ़ रहे हैं वैसे फैशन और style के कुछ सिद्दान दे रखे हैं उनकी बारे में बात कर रहे हैं सबसे पहला है ट्रिकल डाउन उसको देख लेते हैं ट्रिकल डाउन हमने देखा है कि हम ऐसे लोगों की सामने अपने प्रड़क की style अपने प्रड़क का fashion प्रेजन करते हैं जो धनी लोग हो जो सामाजिक रूप से संपन हो तो वे प्रतिनिधी क्या करते हैं अगर उस हमारे प्रड़क की style को accept करते हैं तो हमारा प्रड़क्ट मार्केट में चलने के लिए सर्वाइव करने के लिए तेजी पकड़ सकता है ठीक है उस सेली को अगर कि स्विकार करता है कि स्विकार कर लेते हैं कर लेते हैं तो शेगर कि उस शेली के उत्पाद को वित्रन माध्यमों द्वारा मार्केट में फ्लो करवा दिया जाता है के द्वारा बाजार में बाजारों में वियापक रूप से फैलाया जाता है क्लियर है यहां पर यह समझ आया ट्रिकल डाउन यानि कि जो सामाजिक और आर्थिक रूप से धनी होते हैं वो लोग अपनी जिस फैशन और जिस स्टाइल को अगर वो एक्सेप्ट करते हैं और उसी स्टाइल को अगर उनने एक्सेप्ट किया और वो खुद यूज कर रहे हैं तो वो शैलीम निम्न वर्क और मध्यम वर्क के लोगों द्वारा भी अपनाने अपनाई जा सकती है यह था हमारा ट्रिकल डाउन अब हम बात करते हैं ट्रिकल अप क्या होता है उस पर बात करते हैं ट्रिकल अप सुद्धान ट्रिकल यह क्या कहता है इस पर बात करते हैं चलिए यह कहता है कि इस सुद्धान के अनुसार कई बार क्या हुआ है कई बार प्रेशन का प्रवा नीचे से उपर की और होता है यानि नीचे से उपर की और होता है अब ट्रिकल डाउन में हमने क्या पड़ा कि जो फेमस लोग है अगर उन्होंने कोई जैसे यह आर्थिक रूप से संपन लोग धनी वर्ग अगर उन्होंने कोई प्रेड़क्ट अपनाया है तो वो सीधा निम्न वर्ग और मध्यम वर्ग द्वारा भी अपनाया जाएगा पर अब हम बात करें ट्रिकल अप सिद्धान की यानि कि कई बार ऐसा होता है कि फैशन नीचे से उपर की और होता है यानि समाज के नीचे वर्ग की द्वारा पहले अपनाया जाता है और कालांतर में वे उत्पाद समाज के उच्च वर्ग द्वारा भी अपनाए जाने लगते हैं जैसे नीचे से उपर की और उपर की और होता है ठीक है जिन्हें कहीं उत्पाद प्रारम में समाज के नीचे वर्ग के जो लोग है निम्न वर्ग के जो लोग है उनके द्वारा अपनाई जाते हैं इसका एक्जाम्पल है बेस्ट एक्जाम्पल है आपका चाय जो टी आती है ना यानि कि चाय के बागान सबसे पहले जो खेती करते हैं वो लोग उसको यूज करते हैं वो जैसी नहीं चाय मार्किट में लाना चाहते हैं वैसी वो चाय ला सकते हैं वो जिस तरह की चाय को मार्केट में प्रिजन करेंगे उच्छ वर्ग और संपन वर्ग उसी चाय को यूज करना स्टार्ट कर देते हैं क्लियर है यह था हमारा ट्रिकल अप सिद्धान अब हम बात करते हैं ट्रिकल अक्रोस सिद्धान थर्ड की बात करते हैं ट्रिकल अब ये क्या होता है इस पर बात करते हैं देखिए कि इस इतान में मूल क्रेता केवल उच्च वर्ग के ही नहीं होते हैं जो में बायर होता है न वो सिर्फ उच्च वर्ग नहीं होते हैं जो क्रेता होते हैं वो सिर्फ उच्च वर्ग के ही नहीं बलकि इसमें सभी वर्ग निम्ण वर्ग और इसमें मध्यम वर्ग तीनों वर्ग के कृता यानि जितने भी समाज में बायर है वो सारे लोग हमारे रिप्रेजंटेटेव होते हैं यानि हम अधर वर्ड में कहें के नई शेली के उत्पात को विबिन समुदायव को एक साथ यानि अब तक हमने जैसे यह सेकेंड बढ़ा फॉस्ट इसमें हम क्या करते थे उच्च वर्ग के जो लोग थे उनको हम पहले प्रेजंट करते थे और बाद में क्या करते थे हम बाकी लोगों को प्रेजंट करते थे ट्रिकलक में क्या था कि हम ना निम्न लोगों को पहले प्रेजेंट करते थे निम्न वर्ग के जो लोग है वो हमारी प्रायोर्टी थी उनको प्रेजेंट करते थे पर अक्रोस में क्या है कि हम इन तीनों को एक साथ क्या करते हैं अपने प्रेड़क को प्रेजेंट करते एक सा तीनों को चिकैंद अंतर से पितना होता है कि उच वर्ग की गुनवत्ता सिर्फ डिफ्रेंज कितना है मुख्यूर्ण आपका आपका उच वर्ग क्या करेगा उसकी कुईलिटी जो है उच वर्ग की वो हाय होगी ठीक है अगर quality high है तो उसका मुल्य भी high होगा यानि उसका price क्या होगा quality अच्छी दे रहा है प्रड़क की तो price भी high होगी फिर है कि निमनवर्ग की quality हम बात करते हैं यहाँ पर अगर निमनवर्ग की quality की बात करें तो वो कैसी होगी थोड़ी से comparatively low ठीक है और price भी क्या होगी less होगी ठीक है यहाँ पर तो इस तरह से पर इन तीनों को एक साथ present किया जाता है एक प्रड़क जो होता है वो इन तीनों को एक साथ present किया जाता है सिर्फ फर्क इतना है कि उच्च वर्ग की जो लोग है उनको high quality high price पर मिलता है वो ही प्रड़क और निमनवर्ग की लोगों को low quality और low price पर मिलता है गुणवत्ता इसका प्रपाव यह होता है कि सबी प्रकार के समुदायों के नेता उस उत्पात को खरीच सकते हैं इस ट्रिकल अक्रॉस के एक ही जादा सबसे effective जो तिंग है वो यह है कि इसमें तीना एक साथ क्या कर सकते हैं उस प्रड़क को खरीच सकते हैं उस प्रड़क का उत्पात को खरीचना एक साथ स्टार्ट किया है तो समुदाय कि जितने भी बाकी व्यक्ति यह बाकी जो बायर्ज है वो भी उस प्रड़क को खरीचना स्टार्ट कर देंगे इंशॉट इससे क्या होगा उस company के उस प्रड़क के बायर्ज क्या होंगे इंक्रीज क्लियर है यहां पर यहां तक समझ आया इस प्रकार एक शेली धीरे धीरे फैशन का रूप धारन कर लेती है फैशन और शेली की सपलता ग्रहाग स्विकरती पर निर्भर करती है अब ने बात की कि बिना पायर्ज के कभी फैशन और स्टाइल हो सकता है नहीं यान कि फैशन और स्टाइल की सपलता ग्रहाग स्विकरती पर निर्भर करती है लोग पर यह कौन करता है फैमस कौन करता है क्या प्रड्यूसर एक स्टाइल और एक फैशन को फैमस कर सकता है नहीं एड़िटाइजमेंट करवाएगा और किस हद तक जब तक अगर उसके अगर फैमस हो जाता है आपका लोगप्रिय बन जाता है तो उस प्रड्यूसर को बैनेफिट हो सकते हैं और उसे कम से कम जोखिम का सामना करना पड़ेगा अब आप बोलोगे कि रिस्क इससे कम कैसे हुई एक बात बताओ अगर आपका प्रड्यूसर चल रहा है मार्केट मे सर्वाइब कर रहा है तो क्या आपकी रिस्क जो है वो कम नहीं होगी आपका मार्केट से आउट होना कम नहीं होगा एक बात बताओ अगर आपका प्रड़क्त मार्केट में सो यूनिट बिक्रा पर देखा और बाकी कंपारिटिव सब के 40-50 ऐसे बिक्र है जैसे आपका प् आज किसी है दस इस तरह से यूनिट बिक रही है तो इसका मतलब यह है कि आपकी जो रिस्क है वो कम हो जाती है इन लोगों के जिनके प्रड़क्स इतने ही बिक्रे यह लोग कौन हुए आपके कॉंपेटिटर्स क्लियर है यहां पर इतना समझ आया आगे चलते हैं कि क्योंकि रिस्क अभी मैंने वदाया रिस्क क्यों कम होती है अब देखते हैं कि इसके अतरिक फैशन और शेलिग में निरंदर परिवर्तन होते रहने से मांग में अनशित्ता बनी रहती है उत्पाद वित्रन लागत और जोखिम में ब्रदी होती है इन शॉट हम यह कह सकते हैं कि अगर इंटरनेशनल मार्केटिंग में प्रडिउसर को में यह प्रब्लम फेस करनी होती है कि वह फैशन और स्टाइल कि जो साइकल है उसमें खुद को किस तरह से प्लेस दे यानि कि देखो यह है हमारा पूरा मार्केट होल वर्ड यूनिवर्स का मार्केट ठीक है यहां पर यह आपको यहां पर आपको अगर पूरे दूसरे स्टेट से जाना है यह आपका समझो यूएस का मार्केट होल मत समझो सिंगल मार्केट समझो ठीक है यह आपका इंडिया का एक सेकंड दूस जिस्ट एक्जामपल दे रही हूं यह आपका यूएस है प्रड़क्त इंडिया को क्या करना है यूएस में जाकर अपने प्रड़क्त को बेचना है पर वहां पर जो फैशन और स्टाइल है वह थोड़ा सा अलग है तो वह इंडिया वाला यह सोचता है कि मैं किस तरह से मैं कि यूएस एक मार्केट में एंटर करो डिक है अपना प्लेस किस तरह से बनाओ तो इस संब्द में उसे क्या करनी होगी व्यापक जानकारी होनी चाइए उसके पास क्या चाहिए उसको इन्फोर्मेशन चाहिए ठीक है सबसे पहले फिर है कि साथ यहाँ निश्शित करना है कि तो उसका लक्ष यह कौन सा बाजार अब यूएस में भी क्या हो गए बहुत सारे मार्केट्स है अब एक इंडियन को एक जो भी आपका एक्सपोर्टर आ रहा है उसको यह देखना है कि मुझे कौन से मार्केट में जाना है A, B, C, D, E, F और G अब मुझे जाना है G में जाना है मुझे F में जाना है या E में जाना है कौन से मार्केट में जाना है यह उसको पहले डिसाइड करना होगा वो जिस मार्केट में एंटर करना चाहता है उसका फैशन जो साइकल होता है वो कैसा है उसके बारे में क्या करनी है information लेनी है अब आप पूछोगे fashion cycle क्या होता है fashion cycle मतलब कि एक product की जो limited जो cycle का मतलब होता है चक्र तो एक time ऐसा आता है जिस time आपका वो cycle जो है वो the end हो जाता है तो उस वक्त आपको क्या करना होता है कि fashion cycle का मतलब यह होता है कि जो भी fashion आपने trend में लाई है trending है वो एक time ऐसा आता है जब आपका उसका decline period आ जाता है तो उस समय आपको यह information निकालनी है कि जिस market में हम enter कर रहे हैं हम अपने product को launch करेंगे वहां का fashion कैसा है और fashion होने के साथ साथ उसका fashion का cycle कैसा है उससे related information लेनी है आपको clear है यहाँ पर तो इसके कुछ countries example हो सकते हैं जैसे के उदारन के लिए यूरोप, अमेरिका, फ्रांस, रूस, जापान जैसे विक्सित देशों में रास्टिय फैशन की गती काफे तिब्र है यानि के जैसे जापान, USA, रश्या, इन में क्या होता है फैशन साइकल जो है वो बहुत ही फास्ट है बहुत तिब्र गती से होता है क्योंकि यह कौन सी कंट्रीज है डेवलप कंट्रीज तिक्या अब हम बात करते हैं कि ऐसी भी जैसे इंडिया जैसे इरान जैसे आपके इराक तो इस तरह की कंट्री में क्या होता है यह क्या है आपकी डेवलपिंग कंट्री तो इस तरह की कंट्रीज में फैशन का जो साइकल है वो थोड़ा सा कम क्या होता है तेजी से चलता है तो इस तरह से हम क्या सकते हैं कि यह हमारा fashion और style का एक अगर आपको market में fashion और style से संबंदित information कलेक करने तो आप किस तरह से करोगे तो आज की class में हमने देखा fashion के बारे में discuss किया है fashion style होता क्या है उसके के बाद में हमने देखे हैं उसके कुछ तीनो प्रिंसिपल ट्रिकल डाउन का मतलब होता है कि उच्छ वर्ग क्या करेगा निम्न वर्ग की और भीजेगा यह हमारा उच्च वर्ग सबसे पहले देखेगा कौन उच्च वर्ग जाता है निम्न वर्ग क्या करेगा बेजेगा उपर की तरफ और अक्रॉस में क्या होता है उच्च निम्न और मध्यम वर्ग तीनो एकसाथ प्रेजेंट तेनों को एक साथ present किया जाता है और तीनों एक साथ अपने उस product को यूट्राइज करते हैं तो इस तरह से ये था अमारा तीनों आज का principles trickle down, trickle up and trickle across तो आज का जो हमारा topic था फेशन and style यहीं खतम होता है next class में हम product innovation पर बात करेंगे तो आज की class हम यहीं खतम करते हैं